गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, मैं doctor V K Mishra from gastro liver hospital Swaroop Nagar Kanpur. ये बात बिल्कुल सही है कि Piles बहुत कॉमन प्रॉब्लम है और ये हमेशा एक क्वेश्चन आता है कि क्या जो Piles हैं या बवासीर है या hemorrhoids हैं ये बिना ऑपरेशन के ठीक हो सकते हैं। इनको आज साइंटिफिकली एनालाइज करेंगे हम लोग। Now look at the hemorrhoids या Piles. Piles होते क्या हैं? जो लेट्रिन का रास्ता है उसमें कुछ वेन्स होती हैं और कुछ धमनियां होती हैं। अगर ये डिस्टेंड हो जाती हैं तो वास्तव में ये Piles कहलाती हैं या Piles का रूप धारण कर लेती हैं। Now Piles बनते क्यों हैं? ये चार कारण हैं जो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट Piles बनने के लिए। अगर आप लेट्रिन की रात उसमें ताकत ज्यादा लगाते हैं, लेट्रिन करते समय स्ट्रेन करते हैं अगर आप लेट्रिन करते समय, तो Piles बनने की संभावना बढ़ती है। अगर आपको क्रॉनिक कॉन्स्टिपेशन परसिस्ट करता है तो Piles बनने की संभावना बढ़ती है। अगर आप लेट्रिन में बहुत ज्यादा देर तक बैठते हैं तो आपको Piles बनने की संभावना बढ़ती है। और अगर आपका काम कुछ ऐसा है जिसमें आप में लंबे समय तक बैठना है तो सबसे ज्यादा प्रेशर लेट्रिन के रास्ते पर होता है, इन Piles बनने की जो संभावना है वो हमेशा बढ़ती है। तो ये चार ही फैक्टर हैं जो सबसे ज्यादा डिटरमाइन करते हैं कि आपको Piles होंगे या आपको Piles नहीं होंगे। नाउ जब Piles की मैं बात करता हूं या hemorrhoids की बात करता हूं, ये दो ही तरह के होते हैं। नंबर वन इंटरनल hemorrhoids, यानी जो अंदर की तरफ हैं या इंटरनल रेक्टम में हैं, और दूसरे जो स्किन के नीचे बाहर हैं इन्हें कहते हैं एक्सटर्नल हेमोराइड। तो इंटरनल हेमोराइड जो कि रेक्टम के, के अंदर हैं एंड एक्सटर्नल हेमोराइड जो कि स्किन के नीचे हैं और लेट्रिन के रास्ते के बाहर हैं। नाउ अगर हम ग्रेड करने की बात करें तो साइंटिफिकली हम इसे कैसे ग्रेड करते हैं? ग्रेड वन के Piles वो हैं जो दिखाई तो देते हैं लेकिन बाहर नहीं आते हैं, they are grade one piles. Number grade two के Piles वो हैं कि जब आप ताकत लगाते हैं तो बाहर आते हैं लेकिन अपने आप ही फिर अंदर चले जाते हैं, they are grade two piles. जो ग्रेड थ्री के Piles हैं कि जब आप स्ट्रेन करते हैं तो वो बाहर आते हैं लेकिन फिर वो अपने आप अंदर नहीं जाते हैं, आपको पुश करना पड़ता है उनको अंदर भेजने के लिए, ये कहलाते हैं ग्रेड थ्री Piles. और ग्रेड फोर के Piles वो हैं जो बाहर आ जाते हैं इन वो अंदर जाते ही नहीं हैं, आप उनको पुश भी नहीं कर सकते हैं, तो these are grade four piles. तो अगर हम साइंटिफिकली देखें तो Piles को इन चार ग्रेड्स में हम ग्रेड करके चलते हैं, इनसे हमारा जो ट्रीटमेंट है वो डिटरमाइन होता है। नाउ जहां तक सिम्टम्स का सवाल है कि आपको पता कैसे लगेगा, ये बात बिल्कुल सही है। द मोस्ट कॉमन सिम्टम जो लोग देखते हैं इज द ब्लीडिंग, कि लेट्रिन में ब्लड आया is the most common symptom. लेकिन अगर Piles बाहर आते हैं तो और भी कुछ कुछ छोटे छोटे सिम्टम्स आते हैं, उनको देखिए।
जो लेट्रिन का रास्ता है उसमें कुछ इरिटेशन हो सकता है, जो लेट्रिन का रास्ता है उसमें खुजली हो सकती है, लेट्रिन के रास्ते में दर्द हो सकता है। इन कभी-कभी एक विजिबल पेनफुल या गांठ जैसी स्वेलिंग भी डेवलप हो जाती है जिसमें काफी दर्द होता है अगर एक्सटर्नल हेमरॉइड वो थ्रोम्बोस हो गया या उसमें खून जमा हो गया तो। तो ये चार सिम्टम्स आते हैं ब्लीडिंग के अलावा जिससे यह पता लगता है कि शायद आपको बवासीर जैसी कोई प्रॉब्लम है। नाउ लुक एट जो ट्रीटमेंट के ऑप्शंस हैं वो क्या अवेलेबल होते हैं, इन क्या हम कर सकते हैं। नाउ जो ट्रीटमेंट के अलग-अलग ऑप्शन हैं आपके सामने वो इस पर डिपेंड करते हैं कि आपके जो Piles हैं उनकी क्या ग्रेड है, उनकी क्या सीवियरिटी है, जो दर्द आपको अगर लेट्रिन के रास्ते में है वो कितना सीवियर है। नाउ इस जो Piles हैं उससे आपकी क्वालिटी लाइफ पर कितना फर्क पड़ रहा है, इन ऐसा कौन सा ट्रीटमेंट का ऑप्शन है जो आपके लिए कन्वीनियंट है। ये चार चीजें हैं जो ये डिटरमाइन करती हैं कि आपको किस ऑप्शन को ऑप्ट करना चाहिए ट्रीटमेंट के लिए, कि आपको इलाज के किस तरीके पर जाना चाहिए। नाउ अगर हम तीन टाइप के जो ट्रीटमेंट है उनकी बात करें, नंबर वन पर आता है conservative line of treatment, number दो पर आता है ऑफिस बेस्ड ट्रीटमेंट, एंड नंबर तीन पर आती है सर्जरी। नाउ जब कंजर्वेटिव की मैं बात करता हूं तो मैं इन चीजों की बात करता हूं। नंबर वन, आपको अपनी जो डाइट है उसमें फाइबर के इंटेक को बढ़ाने की जरूरत है। आप सॉल्युबल फाइबर बढ़ाइए, इनसॉल्युबल फाइबर बढ़ाइए। आप अगर जो है रेशेदार चीजों को बढ़ाएंगे, फाइबर बढ़ाएंगे तो आपकी लेट्रिन सॉफ्ट होगी, आपको लेट्रिन के लिए स्ट्रेन नहीं करना पड़ेगा, बवासीर आपको कम परेशान करेंगे। सेकंड पर आते हैं सिट्स बाथ। सिट्स बाथ यह है जो आपको फोटोग्राफ में दिखाई दे रहा है। किसी एक टब में पानी लेना है, वो गुनगुना या हॉट वाटर जो आप बर्दाश्त कर सकें, इन उसमें कुछ भी चीज डाल लीजिए, थोड़ा सा पोटाश डाल लीजिए, डिटॉल डाल लीजिए, कुछ भी, इन उसमें पंद्रह से बीस मिनट आप अगर बैठेंगे तो आपकी लेट्रिन के रास्ते की खुजली खत्म होगी, आप उसमें डिस्कम्फर्ट है वो खत्म होगा, और जो मसल्स है उनका स्पाज्म खत्म होगा, तो आपको काफी आराम मिलेगा। नंबर तीन पर आते हैं लेक्सेटिव्स। आपको लेट्रिन को सॉफ्ट रखना है तो अगर फाइबर बढ़ाने से, पानी बढ़ाने से नहीं काम चल रहा है तो आपको कुछ लेक्सेटिव लेने की जरूरत पड़ेगी ताकि लेट्रिन आपकी सॉफ्ट रहे, और सॉफ्ट रहेगी तो आप स्ट्रेन कम पड़े, कम करेंगे तो जो Piles हैं वो नेचुरली रिलीफ होंगे। नंबर चार पर आते हैं टॉपिकल मेडिकेशंस, जो लगाने वाली क्रीम्स होती हैं। यूजुअली इनमें कुछ ना कुछ हाइड्रोकॉर्टिसोन होते हैं जो लेट्रिन के रास्ते में जो खुजली है, दर्द है, इन सब में आपको हेल्प करते हैं। कुछ मुंह से खाने वाली दवाइयां होती हैं जो फ्लेवोनाइड्स के नाम से होती हैं, फ्लेबोटॉनिक्स के नाम से होती हैं। ये वास्तव में जो वीनस इन लिम्फेटिक का जो ब्लड फ्लो है उसको इंप्रूव करती हैं, कैपिलरी परमिएबिलिटी को बेटर करती हैं, और चूंकि स्वेलिंग कम करती हैं तो धीरे-धीरे जो ब्लीडिंग है उसको कंट्रोल करने की ताकत रखती हैं। तो जो कंजर्वेटिव ट्रीटमेंट है वो पांच चीजें हैं जो मैंने आपके सामने रखी। इसके लिए अगर आप करेंगे तो आपको निश्चित फायदा मिलेगा।
The next is कि अगर इससे आराम नहीं आ रहा है, इन ब्लीडिंग बंद नहीं हो रही है, तो डॉक्टर को कंसल्ट करके कुछ आई मीन ट्रीटमेंट ऐसे हैं जो ओपीडी बेस पर किए जा सकते हैं। नंबर वन, आपको रबर बैंड लगाए जा सकते हैं। बैंड के ऊपर आप ओपीडी में आइए, ओपीडी में ही आपको रबर बैंड लगा दिए जाएंगे, उससे जो आई मीन PILES हैं वो वास्तव में टाइट हो जाते हैं एंड ब्लीडिंग लगभग बंद हो जाती है। That's number one. Number two, कभी जो है ना जैसा आपको फोटोग्राफ में दिखाई दे रहा है ऐसे इंजेक्शंस लगाए जा सकते हैं ओपीडी में, इसे कहते हैं स्क्लेरोथेरेपी। नंबर तीन, कभी इंफ्रारेड फोटोकोएगुलेशन किया जा सकता है, यह भी ओपीडी प्रोसीजर है। तो अगर हम ट्रीटमेंट के ऑप्शन को देखें तो कंजर्वेटिव आपने पहले देखे पांच, और अगर आप आउटडोर में आते हैं या ओपीडी में आते हैं बिना भर्ती हुए तो ये तीन ऑप्शन हैं जो आपको मदद करेंगे। The next one is this surgery. अगर कहीं से काम नहीं चलता है तो आपको ऑपरेशन कराने की जरूरत पड़ेगी। जो ग्रेड थ्री एंड ग्रेड फोर के PILES हैं उनमें निश्चित ही ऑपरेशन की जरूरत पड़ जाती है। अगर एक्सटर्नल एंड इंटरनल हेमरॉइड दोनों हैं, मिक्स्ड हैं, तो ऑपरेशन की जरूरत पड़ने की संभावना ज्यादा है। अगर आपको बार-बार बवासीर हो रहे हैं कि ठीक हो गए फिर हो गए, ठीक हो गए फिर हो गए, अगर बार-बार हो रहे हैं तो आपको ऑपरेशन की जरूरत पड़ सकती है। जहां तक सर्जरी का सवाल है, हमारे पास बहुत सारे ऑप्शंस होते हैं। जो मोस्ट कॉमन आज की तारीख में यूज होती है is basically stapled hemorrhoidectomy. The second is the open और closed hemorrhoidectomy. And number three is Doppler guided hemorrhoidal artery ligation. ये तीन मेथड्स ऐसी हैं जो सबसे ज्यादा यूज होती हैं। जो स्टेपल्ड सर्जरी है for hemorrhoids is the most common surgery जो आज की तारीख में परफॉर्म की जाती है, लेकिन ओपन और closed hemorrhoidectomy is also one जो यूज की जाती है। इनके बारे में डिटेल में बात करेंगे किसी समय हम लोग। नाउ ये बिल्कुल सच्चाई है कि अगर जो PILES हैं वो ग्रेड वन के हैं या ग्रेड टू के हैं तो इनको डेफिनेटली बिना ऑपरेशन के मैनेज किया जा सकता है। इनको आप सिर्फ कंजर्वेटिव ट्रीटमेंट से घर में ही मैनेज कर सकते हैं। लेकिन अगर सर्जरी का सवाल है तो कभी जरूरत पड़ जाती है अगर ग्रेड थ्री या ग्रेड फोर के PILES हैं तो सिर्फ बड़े जो PILES हैं ग्रेड थ्री एंड ग्रेड फोर वो सर्जिकल ऑप्शन मांगते हैं। ग्रेड वन एंड टू के PILES जो कंजर्वेटिव ट्रीटमेंट है या ओपीडी बेस्ड जो ट्रीटमेंट है उससे ही आपका काम चल जाता है। जहां तक PILES का सवाल है उसको घर में मैनेज किया जा सकता है कंजर्वेटिव ट्रीटमेंट से, लेकिन ये डिपेंड करता है कि ग्रेड क्या है, पेन कितना है, डिस्कंफर्ट कितना है। तो जो कंजर्वेटिव ट्रीटमेंट है वो ग्रेड वन एंड ग्रेड टू इन PILES के लिए ठीक है बिना ऑपरेशन के। अगर आप समझते हैं कि PILES को बिना ऑपरेशन के ठीक किया जा सकता है और इस वीडियो से उसको समझने में मदद मिलती है तो इसको जरूर शेयर करें। मैं doctor V K Mishra from Gastro Liver Hospital, Swaroop Nagar, Kanpur. Thank you very much.